ये आकाश्वाणी रायपुर है प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं निशानेयर अब पेशे आज के मुख्य समाचार कोरोना वाइरस के नए स्वरूत के संक्रमन से बचाओ और निगरानी के लिए स्वास्त विभागनी जारी की दिशार निर्देश पिछले चार हब्तों में यूके की यात्राकर 36 गड़ाय सभी वेक्तियों की जुटाई जा रही है जानकारी 36 गड़ पुलिस ने ओपरेशन मुस्कान अभियान के तहत पिछले दो वर्षों में 4,317 गुमशुदा बच्चों को खोज निकाला सुक्मा और दंतेवाडा जिले में सुरक्षा बलों ने 6 माववादियों को किया गरफतार और प्रधानमंती नरेनिमोदी कल सुबह 11 बजे आकाश्वाणी पर मन की बात कारिक्रम में देश और विदेश की लोगों के साथ अपने विचार साजा करेंगे कोरोना महामारी के खिलाफ देश एक जुट होकर लड़ रहा है आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाओ की तीन आसान एतियाती उपायों का संकल्प लें कोविड-19 से बचाओ और सुरक्षित रहने के तीन उपाय मास्क लगाएं दो गस दोरी है जरोरी सुरक्षित दोरी रखें हाथ और मू साफ रखें अब समाचार विस्तार से कोरोना वायरस के नए स्वरूप के संक्रमन से बचाओ के लिए पिछले चार हफ्तों में यूनाइटेट किंडम की यात्रकर 36 गड़ आये सभी वेक्तियों की जानकारी जुटाई जा रही है इस समन में स्वास्त विभाग ने विस्तृत दिशा निर्देश जारी किये हैं विश्व स्वास्त संगठन द्वारा यूके में कोरोना वायरस के नए स्वरूप की पुष्टि की गई है यूरोपियन सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल द्वारा इस कोरोना वायरस के नए स्वरूप को अधिक संक्रामक तेजी से फैलने वाला और छोटे आयू समूहों को संक्रमित करने वाला बताया गया है इस वायरस के संक्रमन से बचाव के लिए केंडर सरकार द्वारा जारी एसोपी के अनुसार 36 गढ़ आने वाले ऐसे सभी यात्रियों जिनों नोई पिछले चार सप्ताह के भीतर UK की यात्रा की हो उनके लिए ये दिशा निर्देश जारी की गए हैं बताया गया है कि पिछले चार हफ्तों में 100 से अधिक लोग UK से 36 कर लोटे हैं इन में से कुछ लोगों की कोरोना जाच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है ऐसे व्यक्ति जिनके सेंपल की जाच में नए स्वरूप वाले वायरस की पुष्टी होती है उन्हें प्रिथक आईसोलेशन निकाई में 14 दिन रखा जाएगा और 14 में दिन पुनह जाच की जाएगी एसोपी के अनुसार पिछले चार सप्ताह के भीतर यूके की यात्रकर 36 गड़ आने वाले सभी यात्रियों को अपनी यात्रक के संबंध में जानकारी और शपत पत्र देना अनिमार्य है इस भी 36 गड़ में कोरोना ठीका करण को लेकर तैयारियां भी शुरू हो गई हैं बिलासपूर जिले में कोरोना ठीका करण के संबंध में संबंधी तरिकारियों और कर्मचारियों को प्रशिक्षन दिया जा रहा है जिले में कोरोना वैक्सीन रखने के लिए 14 सेंटर बनाए गए हैं प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना संक्रमन के 859 नए मामलों की पुष्टी हुई है भाजपा के विधायक और पूरुमंत्री ब्रिजमोहन अगरवाल ने भी स्वैम के कोरोना संक्रमित होने की जानकारी दी है इन्हें मिलाकर 36 गड़ में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या 2,73,000 से अधिक हो गई है बरतमान में 14,000 से अधिक मरीजों का इलाज विभिन अस्पतालों में चल रहा है जबकि 3,263 लोगों की कोरोना से मौत हो चुकी है स्वास्त विभाग ने कोरोना संक्रमित से हो रही मौतों को कम करने के लिए लक्षन दिखने के 24 गंटे के अंदर कोरोना जाच कराने की अपील लोगों से की है स्वास्त विभाग द्वारा जारी बयान में कहा गया है कि लोगों द्वारा लापरवाही बरतने के कारण कोरोना से मृत्यों के आकड़े बढ़ रही है लक्षन नजर आने के बाद भी लोग कोरोना की जाच नहीं करवा रही हैं और इस्तिती बिगड़ने पर ही अस्पताल पहुचते हैं इस बीड 36 गड़ की जानी मानी लोग गाई का और नारी शक्ती सम्मान से सम्मानित रजनी रजक ने लोगों से कोरोना संक्रमन से बचाव के लिए जरूरी सावधानिया बरतने की अपिल की है जै जुहार आकास्वानी के सभी स्रोताओं को मेरा नमस्कार मित्रों कोविट महमारी के खिलाप आजपूरा देश एक जुठ होकर लड़ रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने हाल ही में इसके बचाव के बारे में लोगों को जागरू करने के लिए एक जन आंदोलन की सुरुआत की है हम सभी को इस जन आंदोलन में सहभागी बनना है आईए हम सब अपने स्वयम के और परिवार तथा सामाज की कोरोना संक्रमन से सुरक्षा और बचाव के लिए तीन आसान एहतियाती उपायों को अपनाने का संकल्प लें आप जब भी घर से बाहर निकलें तो मास्क जरूर लगाएं बाजार या किसी भीलभाड वाली जगों पर जाएं तो लोगों से सुरक्षी दुरी बनाए रखें और साथ ही साथ समय समय पर हाथ को साबून और पानी से धोती रहें ये तीन आसान उपाय आप अपना कर हम कोरोना को मात दे सकती हैं याद रखें जब तक दवाई नहीं तब तक धिलाई नहीं पत्र सुचना कार्याले उन सभी पत्रकारों की जानकारी एकत्र कर रहा है जिनकी मृत्यू कोविट के कारण हुई इसका उद्देश ऐसे पत्रकारों के परिजनों को सहता पहुँचाना है पत्र सुचना कार्याले ने ऐसे पत्रकारों के परिजनों को एक निर्धारित प्रारूप में विवरन प्रस्तुत करने के लिए कहा है जो इसकी वेबसाइट पर उपलब्ध है प्रदेश में इंदिनों समर्थन मुले पर धान की खरीदी जारी है इस दोरान कई उपारजन केंद्रों में बारदाने की कमी और अव्यवस्था होने की शिकायतें भी सामने आ रही हैं इस समन्द में खाद्यमंत्री अमर्जीत भगत ने बिलासपूर प्रवास की दोरान पत्रकारों से बादचीत करते हुए कहा कि धान खरीदी केंद्रों में बारदाने की परियाप्त व्यवस्था सुनिशित करने के निर्देश दिये गए हैं वही प्रदेश में धान खरीदे में हो रही अव्यवस्था को लेकर भारतिय जनता युवा मोर्चा के कारिकरताओं ने आज धंतरी में कलेक्टरेट के सामने धरना प्रदशन किया उधर महा समुन्जिले में खादेविभा की टीम ने अलग-अलग स्थानों से 257 बोरा धान जब्त किया है 36 कर पुलिस ने ओपरेशन मुस्कान अभ्यान के जरिये पिछले दो वर्षों में 4,317 गुमशुदा बच्चों को खोज निकाला है इनमें 741 बालक और 3576 बालिकाएं शामिल हैं इनमें से अधिकांश बच्चों को उनके परिजनों के सुपोर्द कर दिया गया है पिछली दो वर्षों में प्रदेश में कुल 5,227 बच्चों की गुमशुदगी दर्ज कराई गई है पुलिस महानी देशक डियेम अवस्थी ने बताया कि मुख्यमंत्री भूपेश पगेल के निर्देश पर गुमशुदा बच्चों को ढूनने के लिए ऑपरेशन मुस्कान अभियान चलाया जा रहा है इसके तहट अलग-अलग महिनों में विशेश अभियान चलाकर इतनी बड़ी संख्या में बच्चों को ढून कर उनके परिजनों को सौपा गया है श्रियवस्थी ने बटाया कि गुमशुदा बच्चों को ततकाल बरामत किया जाना आवश्चक है क्योंकि इन बच्चों के भिक्षा वृत्ती, बालश्रम, लेंगिक, शोशन, आधि के शिकार होने की संभावनाएं ज्यादा होती है सुक्मा जिले में सुरक्षा बलो ने पाँच मावादियों को गरफतार करने में सफलता हासिल की है पुलिस अधिक्षक कनही अलाल द्रूव ने बताया कि सी आरपी एफ, कोब्रा बटैलियन, डियार जी और एस्टी एफ की सेक्ट टीम ने इन मावादियों को किस्टाराम इलाके से गरफतार किया इनके पास से आईडी बनाने का सामान भी बरामत किया गया है इन मावादियों के खिलाफ विभे नहिंसक वारदातों में शामिल रहने का आरोप है वहीं दंतेवाडा जिले में भी सुरक्षा बलों ने एक इनामी मावादी को गिरफतार किया है अरनपूर्थानक्षेत्र के नहाडी के जंगलों में गश्ट के दवरान CRPAP और DRG की सेंक्त टीम ने इस मावादी को पकड़ा इस पर एक लाग रुपे का इनाम खोशित था प्रादेशिक समाचार आप आकाश्वाणी रैपूर से सुन रही है प्रदानमंत्री नरेद्रमोदी कल सुभा 11 बजे आकाश्वाणी परमन की बात कारिक्रम में देश और विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगी मासिक रेडियो कारिक्रम का यह बहत्तरमा संसकरन होगा यह कारिक्रम आकाश्वाणी और दूरदर्शन के सभी नेटवर्क और आकाश्वाणी समाचार की वेबसाइट पर भी प्रसारित किया जाएगा आकाश्वाणी, दूरदर्शन समाचार, प्रधान मंत्री कार्याले तथा सूचना और प्रसारण मंत्राले के यूट्यूब चैनलों पर भी इसका लाइव स्ट्रीम किया जाएगा आकाश्वाणी से हिंदी प्रसारण के तुरंत बाद इस कारिक्रम का क्षेत्रिय भाशाओं में प्रसारण होगा क्षेत्रिय भाशाओं में यह कारिक्रम रात आठ बजे दो बारा प्रसारीत किया जाएगा मुख्यमंत्री भूपेश पखे लोकवाणी में इस बार युवाओं से बातचित करेंगी इस समद में कोई भी व्यक्ति आकाश्वाणी रायपूर के दूर भाष नंबर 0771-2430-501-502 और 503-28-29 और 30 दिसंबर को दो पहर 3-4 बजे के बीच फोन करके अपने सवाल रिकॉर्ड करा सकते हैं मुख्यमंद्री की मासिक रेडियो वारता लोकवाणी की चौधमी कड़ी का प्रसारन 10 जन्मरी 2021 को होगा इसका प्रसारन 36 गड़िस्त आकाश्वाणी के सभी केंद्र, एफम रेडियो और क्षेतरी समचार चैनलों से सुबह 10.10 बजे से 11.00 बजे तक किया जाएगा पंचायत और ग्रामिंड विकास मंद्री टी एस सिहंदेव कल रात साढ़े साथ बजे आकाश्वाणी रायपूर से प्रसारित विशेश कारिक्रम हमर ग्राम सभा में राजिशासन की नीतियों, योजनाओं और कारिक्रमों के बारे में जानकारी देंगे इस कारिक्रम को मीजे वेव 981 किलो हर्ट्स पर सुना जा सकता है, इस कारिक्रम को प्रदेश इस्थित आकाश्वाणी के सभी केंद्र एक साथ रिले करेंगी मुख्यमंत्री भूपेश बगेल, कल जांजगी चापा जिले के पामगड और बलोदा बाजार भाटा पारा जिले के सिमगा में आयोजित गुरु घासी दास जयनती कारिक्रम में शामिल होंगी इसके बाज श्रीब घिल रायपूर जिले के बिर्गाओं में आयोजित चत्तीजगर मनवा कुर्मिक शत्री समाज के राज अधिवेशन समारों में भी शिर्कत करेंगी भारती जन्ता पार्टी द्वारा प्रदेश के अलग-अलग स्थानों पर कारिकर्ताओं का मंडल इस्तरी प्रशिक्षन कारिक्रम आयोजित किया जा रहा है इसी कड़ी में रायपूर पश्चिम विधान सभाक्षेतर में मंडल इस्तरी कारिकरताओं का दो दिवसी प्रस्रीक्षन आसी शुरू हुआ, कारिकरम को संबोधित करते वे भाजपा की राश्ट्री उपाध्धक्ष और पूरु मुख्यमंत्री डॉक्टर रमनसी ने राज जानकी चाहपा जीले में भी मंडल इस्तरी दो दिवसी प्रस्रीक्षन कारिकरम का आयोजन किया जा रहा है। बिलास पूर्सांसद अरुन साव ने प्रस्रीक्षन कारिकरम का शुभारंब किया। प्रस्रीक्षन कारिकरम में विधायक नाराण चंदेल सहित पार्टी के अ अंतियोदें और सभी वर्गों की चिंता कर योजनाओं को अमल में लाने का कारिक्रम बनाया है। संखर्ष ट्रेक्टर यात्रा भी निकाली जाएगी। कारिक्रम में पार्टी के प्रदिश अध्यक्ष मोहन मरकाम भी मौजूद रहेंगे। काफी सुविधा होगी। महासमुन जिले के बार्नमा पारा अभ्यारनिक शेतर में वन विभाकी टीम ने जंगली जानवर का शिकार करने के आरूप में साथ लोगों को गिरफतार किया है। अब कुछने खबरें संक्षिप्त में। राजनान गाउन निवासी वरिष्ट साहित्तिकार और हिंदी के प्रोफेसर डॉक्टर गनेश खरे का आजरायपूर के एक नीजी अस्पताल में निधन हो गया। राजनान गाउन में मापाताल, भहरवी मंदीर और वर्फानी धाम को इस्थापित करने वाले वर्फानी दादा का आजराजस्थान के महंदीपूर बालाजी में अंतिम संसकार किया गया, इसमें मंदीर समीती के सदस्यों सहित अन्य भक्त भी शामिल हुए। पुलिस महानिदेशक दिये मवस्थी ने आजमलेशवर थाना पहुँच कर खुडमुडा गाउं में चार लोगों की हत्ता के मामले में चल रही विवेचना के समन्द में पुलिस अधिकारियों से जानकारी ली। डीजीपी ने पुलिस अधिक्षक को भी जाच के समन्द म राजिसरकार के दोवश का कारिकाल पूरा होने के उपलक्ष में आज रायपूर जिले के तिल्दा में शासन की विभिन जन कल्यानकारी योजनाओं और उपलब्धियों पर आधारित एक दिवसी फोटो प्रदर्शनी का यवजन किया गया। कोंडा गाउं जिले में राश्ट्रिय राजमार्ग पर दही कोगा प्लाट पारा के पास मोटर साइकल सवार एक ब्रक्ति की सड़क किनारे खड़े वाहां से जा ठकराने के कारण मौत हो गई। जिले में जामुल पुलिस ने एक कार से 38 किलो गांजे के साथ एक आरोपी को गिरफतार किया है। और महासमुनजिले में बसना पुलिस ने एक युवा को गिरफतार कर उसके पास से 6 किलो गांजा बरामत किया है। आन्त में मुखे समाचार एक बार फिर। कोरोना वायरस के नए स्वरुप के संक्रमन से बचाओ और निगरानी के लिए स्वास्त विभागनी जारी के दिशाने देश पिछले चार हफ्तों में यूगे की यात्राकर 36 गड़ आये सभी वेक्तियों की जुटाई जारी है जानकारी। 36 गड़ पुलिस ने ऑपरेशन मुस्कान अभियान के तहत पिछले दो वर्षों में 4,370 गुमशुदा बच्चों को खोज निकाला। सुक्मा और दंतेवाडा जिले में सुरक्षा बलोने 6 मावादियों को ग्या ग्रफतार और प्रदान मंत्री नरेद्र मोदी कल सुबह 11 बजे आकाश्वाणी पर मन की बाद कारिक्रम में देश और विदेश के लोगों के साथ अपने वीचार साजहा करेंगे। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्थुआ नमस्कार।